नमस्कारम प्रीजनों आप देखरें बहुत बहुत स्वागत हैं आप सभी के लिए गुड़ न्यूज है सी यूटी 2022 रेजल्ट अनॉंस्मेंट के बाद इनिवर्शटी जपना पोर्टल्स ओपेन कर रही हैं काउंसलिंग और अड्मिशन के लिए इसी सीरीज में फाइनली कासिंद उस्वीद्य अलग के पोर्टल्स ओपेन हो गए हैं इसका अपडेट अल्रेटी भी एक चैनल्स पर जा चुका है लेकिन आज इस वीडियो में हम लोग स्टेप बाइस्टेशन को समझेंगे कि कैसे काउंसलिंग होगा काउंसलिंग में क्या होंगा जहां पर जाके आप अपने इंक्वारीज डाल सकते हो तो सबसे पहले मैं आपको उता दूं कि भी एचुपार्ट साला पर हम लोग कांसलिंग से रिलेटेट हंडेट वीडियो देने वाले हैं जिसमें हम लगभग 25 वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं अभी आपके क 65 के आसपास होना चाहिए तो आप लोग प्ली चनल को सब्सक्राइब जरूर करें अब यह जो डैसबोर्ड है यह बेच्चु ऑनलाइन का डैसबोर्ड है किसका है बेच्चु ऑनलाइन का ठीक है अब आपको दिख रहा होगा यह रेगुलर एक्जाम से स्कूल स्टूडें कांसलीं टूटवड टूंटीटू एंड टूंटी थरी रेजिस्टेशन फ़ार योजी यहां पहले लिखा एक्लिक के ड्यू अप्लाइज करने से पहले देखते हैं कि रेजिस्टेशन आइन कांसलिंग प्रोसेस क्या है और रजिस्टेशन स्टेप्स एफ़ कंडिडेट स क्या है ठीक है ओके हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तहम लोग इसका प्रोसेज देखते हैं कि यहां पर आपके लिए एक लेटर है बड़ा ही अच्छा सा लेटर लिखा गया है लेटर फॉर रेजिस्टेशन और अडमिशन 2022-23 इन यूजी कोर्सेज के लिए है और यहां पर इन्होंने सब्जेक्स में डाल दिया है कि ऑनलाइन कौंसलिंग है ठीक है प्रोविजनल अडमिशन टू अंडर गेजवेट कोर्स सब्जेक्स टू अविविल्टी आउफ सीट्स एट और नमलाइजड कोर्स यानि यहां पर इन्होंने मेंसन कर दिया है कि सीटी के नॉर्मलाइजड मार्क्स के ही बेसिस पर हम लोग आपको एडमिशन दे रहे हैं ना कि आपके एक्ट्वल मार्क्स पर मलब धोखा दड़ी है लेकिन धोखा दड़ी जैसा एक्सेप्ट नहीं करना चाहते है और मैं आपको बता दू कि ट्विटर पर मैंने सबसे ज़्यादा NTA के लिए उनके कमियों को बताया है होफुली आप उसको भी माइंड में रखना कि आपके साथ नाइंसाफी हुई है बरहाल इस वीडियो में कुछ बोलना नहीं चाहता है और यहां पर जो पॉइंट्स आपको दिमाग में रखना है आपका रेजिस्टेशन ठीक है फिल अप प्रिफरेंस इंटीज थ्रोधर भी एक चुस्ट्रेंट कांसलिंग पॉर्टल यह आपका 26 से शुरू हो जागे आप अभी आप रेजिस्टेशन करोगे मैं आपको बताऊंगा वी वीडियो में लेकिन आपको 26 से प्रिफरेंस है वो है थर्ड अपक्तूबर 11 बज के 69 मिनट पीम यानी रात को ठीक है आगे बढ़ते हैं चौथे नंबर पर यहां पर आपको इंट्री करने के लिए बताया जा रहा है कि बेच्चू ऑनलाइन पर जाना है फिर स्यूटी अप्लिकेशन नंबर ठीक है वह यह जो आपको यूजर आइडी है फिर एक्जाम रोल नंबर कंडिट आर टू एडवाइज पासवर्ड आज रोल नंबर आपको डालना है एडवाइज टू चेंज दिर पासवर्ड फर सेकूर्टी प्रोसेस पर उसके बाद यहां पर आपके लिए कुछ और डिटेल्स हैं आप इसको दे कि यहां पर लुक देखते हैं इसजिए का स्कोर कार्ड यानि जो आपके मार्क्स आय हुए हैं जिसमें नॉर्मलाइजड पर्संटाइल है वो ओके जेपीजी फॉर्म में यहां पर देखो पिएच से आते हैं आपको अपना है आप अगर है कर्मचारी बेटे हैं तो आप अपना क्रिम कोता का जो कर लगाएंगे और आफसी के लिए वस्वान जाएगा बीस दो सो रुपए reflection कोषिस करना यह पैसे इनको बढ़ा के देंजेना पता नहीं कि पैसे चाहिए इन लोग को भगवान जाने इन्होंने सीटीक एक्जाम्स में पैसे लिए 1200 रूपए 2200 रूपए हर इन्वर्सिटी अगर दस इन्वर्सिटी बचार इस्टिसन करता है तो दो जाईद है टोटल 3200 रूपए आना जाना किराय भाड़ा मलब कुल मिलाकि इन लों के पास पैसे की बहुत कमी नहीं है देख लेना अपने इसाफ से बाकि मैं जो प्रूफेशनली बोलना चाहूंगा वहीं बोलूंगा 200 रूपए सामानने के लिए 100 रूपए स्टी एससी के लिए और पीड़ावलूटी के लिए ओके हैं फिर उसके बाद है इस्टूडेंट कॉंसिलिंग पोर्टल 2022 प इन्हों ने पूरा प्रोसेश बता दिया है रेउगलर फीज सीट बारे सब चीज़ें आपका वह जो पोर्टल है जिसको प्रिफरेंस वाला बोलते हैं 26 तारीक ओपन हो जाएगा इसका क्लोजिंग डेट है तीन को और फिर आपके यहां से सीट अमांड में यानि आपका ज तारीक में पेट सीट राउंड आएगा फिर स्वाट राउंड का मतलब होता है वह सीटें जो किसी कारण वस खाली रह गई हो जैसे मालों किसी ने अचानक से अपना एडमिसन विड्रॉल करा लिया या किसी कोर्स में सीट नहीं फूलो पाई तो उसके लिए 20 तारीक को 30-30 से ठीक है यह भी अच्चू के अफिलेटेड कॉलेज के लिए फिर इन लोग की भी का जो क्लास से जाओं एक अक्टिस अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएंगे तो यह वह राल एक आपको पूरे स्टेफ्स बता दिया मैंने अब हम लोग फिर से चलते हैं बैक ना वह ज विजिट कर रहे एक साथ बहूत स सारी मिजट कर रहे हैं तो यहां प्रोर्जेश देख लेना नहीं समझ में Creative तो कॉमेंट कर देना ठीक है ओपन नहीं हो रहा भी तो फुली मैं आपको बता दूँगा बाकि मुस्कुराते रहें बीचु पार्ट सला हरे वीडियो देखते रहें कॉमेंट्स करिएगा प्रॉबलम होता है तो ठीक है और बाकि सोसल मीडियाज हैं वहां सभी आप कफर कर स सकते हो यह मैं इसमें नंबर डाल दूँगा वाटसप का टेलेग्राम का ध्यान देना काउंसलिंग अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप पेड काउंसलिंग भी करा सकते हो बीचु पार्ट सालव पर ठीक है वाटसप कर देना मैं बता दूँगा प्रोसेस ओके मु